हुआ है है हलो दोस्तो स्वागत एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कॉंसेप्ट मस्ती पर तो दोस्तो हम लोग जो बेसिक लेशिटी का लेक्चर पड़ रहे हैं उसका यह अगला वीडियो है इसमें आप लोगों को देखे गया कॉंसेट अफ लीडिंग ले अगर जब तक उसको नहीं देखें तो साथ इसको यह आगे वाला पार्ट ना समझ में आए तो उसको जाकर जरूर देखिए तो हमने कल बताया था आपको पिछली वीडियो में कि कांसेट अव लीडिंग लेंग क्या है तो उसमें दो-तीन आपको सवाल भी दिये थे इसमे उसके सवाल कभी आपसे गलत नहीं होंगे अगर नहीं समझना तो इसके सवाल हमेंसा गलत करके आएगा और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को weiß कर दीज़ेगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरू सा क्क्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के ज्यादा शेयर भी कर दें तो देखते हैं पहला question question है पहला i1 equal to i am sin omega t minus 45 i2 equal to i am sin omega t minus 70 तो सबसे पहली बात किसमें question पूछता क्या है तो question ये पहला इसमें पूछेगा i1 और i2 के बीच का angle कितना होगा क्या पूछागा question ? वाइं पूछेगा और ये पूछता क्या होँचि का एंगल कितना होगा या तो एव और आइड को आइट करेंगा है क्या आइट करेंगी तो हमारा देखते हैं करसे इस question को solve करेंगे तो ध्यान समझेगा एप मैं बताओंगा फिर यूसके बाद फिर और कोशन आज का पूरा वीडियो इसी पर डिपेंड रहेगा मत्तब इसी इसी यही टॉपिक चलेगा तो देखिए हमारा यह जो ग्राप है जो चतुर्थांस होता है यह वारा जो है एक से स्कीस का यह ओरीजन यह मूल विंदू से इदर दाइने साइड में यह होता है साइन ओमेगा टी और यह वहता आपका कास ओमेगा टी आपको पिछले वीडियो में और ये नीचे वाजागा आपका माइनस कास ओओमेगा टी और इधर क्या होजागा माइनस साइन ऊमेगा टी तो आपके एकजाम के पेपर में इनका उनका-उस को नयुक्त आपक smika तो दोस्तो यह ऐंस यहां तक जो यह वैलू है को तो आप के जो यह वैलू है साइन ओमेगा टी को यहिए लेकिन वह सब्सक्राइब भी इन अर करता तो हागे है और कर से आणे सब्सक्राइब और इससे क्या हो जाएगा आपका 45 डिग्री हरी in तो देखते हैं। als राइजय टिग्री टो देखते हैं。 उमेगा टी हाँ थी से माइनस 25 डिग्री incarcerated हरी और मिलिक्रेश्टे लेकिन हमको लगई करना है तो हमारा लाइजय का बीडियो में कि बाहर से चलेंगे जो पहले पढ़ता है जो क्टानने गवह से उसके श长 onze में देखना है इन पहले यह psychiat descriptive यहां से चलेंगे यह भी यह पढ़ेग़ आकर ँद्धेत यह कर रहे है मतलब क्या रही है लहक कर रहे haha साइन साइनों पृति से कितना 25 तीडर यी इंगल हो जाएगा आपका 45 डिगरी एक लिए भलहते आई साइन ओमेगा टी माइनस सथ्र आई टू क्या दिया है आई एम साइन साइन ओमेगा कि शाइन चयों ते ही मतला साइन ओमेगा है आपको यह आगया आई तो अब एंगल सतर कौन सा है सतर एंगल यह है आई टू इससे पीछे न तो आप सत्तर एंगल यह वह जाएगा तो अब यह बताए कि यह इनके इनके बीच एंगल पूछ रहा है यहां question क्या है I1 और I2 के बीच का code अब बताईए I1 यह है I2 यह code कितना हो जागा 70 में से 45 जाएगा तो कितना हो जागा आपका 30 degree तो यह एंगल हो जाएगा 30 सत्तर में से यह बड़े वाले में से छोटा जाएगा तो यह कितना हो हो जाएगा 30 degree अब बात आते है कि I1 और I2 में कौन लीट करेगा तो देखिए यह हो गया 30 degree तो इसका answer आजाएगा 30 degree और कौन लीट करेगा तो यहां से चला कर देख लिए इनके दुनों के बीच यह बाहर से चलते जो पहले पढ़ता है कौन लीट करेगा I1 लीट करेगा तो यहां पर आप कोई भी कोशन असानी से साल्व कर सकते हैं उम्मिद कर रहे कि आपको यह concept समझ में आ रहा होगा और समझ में अगर आ रहा होगा तो जरूर वीडियो को लाइक कर दे और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब यह अभी कर द करें आप देखिए कोशन दुसरा क्या बोला कोशन आई इक्वल टू आई येम साइन मेगा टी प्लस नवर और दुस्रा दरावी इक्वल टू वीयम साइन ओमेगा टी माइनस 45 अभी तो चलते हैं पहले हम पहले हमको पॉजीशन खोज ने कि आई और वी कहाँ तो दोनों बीलेगा तभी तो हम एंगल बता पाएगगे तो पहले आई और भी की पोजीन से फाइंड करें कि हो कहां पेँग अब देखिए, I रिकाला है, तो I equal to I m sin omega t plus 90. तो sin omega t यही है, इससे plus 90, plus 90 मतब्लीट करता है, 90 क्या करेगा, लीट करेगा, तो 90 इधर भी है, 90 इधर भी है, यही तो 90 होता है, यह भी 90 है, तो 90 को लीट करना है, मतब यह i क्या करेगा इस sin omega t से इस sin omega t से प्लस है 90 तो 90 कहां जाएगा उपर जाएगा देखे चलाकर यह तो आपका i कहां मिल जाएगा इस पर i और इसी को sin omega t plus 90 को हम लोग बोल सकते हैं का सुना है यह देखिए तो का सुनेगा टी यह होता है तो यह हो जाएगा आई आपका मिल गया और वी क्या बोला है वीम sin omega t minus 45 क्या बोला है Vm sin omega t minus 45 sin omega t यह है और minus 45 किदर आएगा नीचे तो यह आपका हो जाएगा V और यह angle कितना हो जाएगा 45 और यह angle कितना है 90 degree तो अब बताएगे V और I के बीच का angle कितना हो जाएगा 90 और 45 कितना हो जाएगा 135 तो आप हो जागा 135 तो उम्मीद कर रहे कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आ रही है और ये concept समझ में आ रहा है तो वीडियो को तुरत लाइक कर दें अब तक दें अगला क्वेश्चन कोई भी कोशन लिजे अब अपने से भी कोशन बना सकते कोई भी किसी भी लेवल का णिप्लोमा लेवल का जे लेबल का कि लिए लेवल का जोभी क्यूस्चन लेना वोलेजिए और बहुत ही अच्छा एक है है कश Свériब करसक्ते तो देखिएं हम कोई है कुछन अपने ससे बना लेजिये कुष्ख ही हो हम ले रही है कोई है क्यूंब यह आपर क्यू основ अब आपको बताना है कि वी और आई के बीच का एंगल कितना होगा बहुत इस के कोई भी कॉशन आई कि आप तुरंट कर सकते हैं तो देखिए हम वहीं काम करना है पहले हम बना लेंगे इस यह बना तो हो जाएगा आपका कास ओमेगा टी को और इस पर साई ओमेगा टी है तो बस अब का माइनस ओले और कोई कामी नहीं है तो देखते हैं पहला वी कहा है तो भी बराबर भी इंड और आएम कास ओमेगा टी अविए इमपोर्टेंट चीज तो यहां पर आयम कस काम आप की प्रश्प capture यहँसा है यह निफेश्पाय का स'? इससे प्लश्थिस जानए तो यह नीयक तो रजाए मृद पर आयम प्रेंस को इसके कोम के दो सबदमतिक स्वानगर की अपन शेलक साइब कॉये थे खर अक र्यूम sub हो जागा आपका आई और यहां से एंगल कितना हो जागा यह यह एंगल हो जागा आपका को जूर देंगे शत्तर सब्सक्राइब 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 तो पहले हमको भी खोजना है और आई खोजना है तो भी कहा है साइन ओमेगा टी से सतर आगे तो साइन ओमेगा टी यह था इसे सतर आगे भी मिला और दूसरा कि आई कहा है आई एम काउस ओमेगा टी प्लस 30 तो काउस ओमेगा टी यह और प्लस 30 यह यहां पर हमारा यह मिला त तो बाहर से चलाएंगे तो पहला कौन पड़ेगा आई आई पड़ेगा तो अगर किदारा लीट कर जाएगी तो उम्मीद कर रहे कि आप इस टाइब के कोई भी कुछन आप से गलत नहीं होगा तो वीडियो को तुरंट लाइक करते हैं आए आया ज़ै का अब माले इसको भी हम ले 10-20 मान अफ़ twists पीशड़ तो थोड़ा बी प्र एंडिक और गबळारा से कोश्चन कहां से आ Sonoda आगए अब कोई भी सवाल लिए जैसा सवाल बनाना है वाई होए से चौन बनाले जिए अब देखिए इसको भी माइनस 70 कर देते हैं देखते हैं कितना आता है माक्सियों बच्चे क्या करेंगे करेंगे आपका 70 70 या तो 0 करेंगे 140 करेंगे लेकिन देखते हैं अंसर कितना आता है तो आपको करना क्या है पहले यह बनाना है यह आपको कास ओमेगा टी थोड़ा सा दिहान देना है तो साइन वमेगाटी अब आना है क्वेश्चन पर करणा है और ए हैति सायन werde इस पर आएगा अगर यह सपतर नहीं होता तो इसी पर जीर होता तो two politics लेकिन यह प्लस गॉल सबस्क्राइब कर दिया तो इतान कार्या प्लस सब्क मिलेगाइब और यह एंगल को जाएगा 70 है ऑब है दूसरा आई बराबर आएय महीं स्ब्क्राइए ने का केiera मचने मार यो RO Teacastuk virus आपका नहीं मैइंगल हो जागा 20 अब आपको यह जए मैं लिया आए अब है आपको यह ईंगल पोजनाए और आई के बीट के अंगल अब बताई इसमें मैं अड़ा ना पड़ आपको यह 70 तो यह मिल गया आपको 30 तो यह 30 है तो आपका हो जाएगा यह बड़े वाले में से इस बड़े वाले में से हम इसको माइनस कर दे तो आपका यह एंगल कितना हो जागा चालीस हो जागा इसको देख लिए एक बार फिर से हां ठीक है चालीस हो जागा यह 30 तो इस वाले में से यह बड कर सकते हैं यह वाला कितना है सत्तर है आपका और यह सबतार तर्द थाल सब्सक्रों सब्सक्राइब टूबट सबाइब इस यह चाहिकंटी सारीप करें music लिए अधर पेड़ sum सुग्राइब के तो यह बचा हैने योग ईया है हिस तो यह बड़ा वाला सब्सक्राइब एचन्छ मञध Walk us और कौन सा लीड कर रहा है LE बॉक का रहा आपका डूसे हैं रख सब्सक्राइब कुषें उप्छाष एंज्य पर यहाँ एक चीज और द्रहान दाँ हम किसी भी दो रासियों को यह में लीडिंग लेंगे तभी बता सकते हैं जब दोनों की frequency क्या हो समानों लीडिंग लेंगे रासियों की तभी हम कर सकते हैं जब दोनों की frequency क्या हो समानों जैसे आई एक्वाल टू आई एम साइन सो पाई टी प्लस दस डिग्री और दुसरा एल वी इक्वाल टू वी एम साइन एक हजार पाई टी प्लस बीस तो देखिए ये फ्रिक्वेंसी अलग है ये फ्रिक्वेंसी अलग है तो हमके इसमें लीडिंग लेगिंग नहीं बता सकते हैं कौन आगे है कौन पीछे है बात के लिए रहे है तो यहां पर हमकी कोई मतब फ्रिक्वेंसी असमान रहेगी तो हम लीडिंग लेगिंग नहीं ब आपको देते हैं जिसको आपको सॉल्व करके इसका एंसर आपको वीडियो के कमेंट वाक्स में बताना है तो पहला कोश्चन आपके लिए है वी इक्वल टू भी यम कास ओमेगा टी माइनस पैतालिस और आई इक्वल टू आई यम साइन ओमेगा टी प्लस पैतालिस दूसरा है वी इक्वल टू वी यम साइन ओमेगा टी प्लस आठ और आई इक्वल टू आई यम कास ओमेगा टी माइनस पच्यास तो आपका ये दोनों कोश्चन दोनों कोश्चन का आपको साल करके वीडियो का में बाक्स में एंसर बताना है और उमेद करें के वह ईक्वल टूश्चन दोबारा पताने जरूरत नहीं पड़ेगी तो हम ये क्यों तो आपको अगले वीडियो जरू सौल कराएंगे ये वीडियो ये कुछन तो हमारा अगला topic से पहले हम लोग दखते हैं कि electrical circuit में कौन कौन से component लगते हैं और जो जो component लएंगे अब हम लोग basic electricity में वही वही component हम लोग आगे पढ़ेंगे देखिए सबसे पहले बात कि आप लोग कभी किताब से न मिला है कि अब क्या पढ़ रहे हैं कहां से मिला है अब तो हम सहर एक चीज का basic चीज बता रहे हैं और इसका यूज हम लोग आगे करेंगे तो किताब में खोजने लेगे किताबों में अभी चेक करेंना पढ़िए कहां कहां से पढ़ा रहे हैं हम छोड़ी चीजों का पहले आपको concept बताएंगे फिर आगे इनका यूज कॉम्पोनेंट आफ को है कि एलेक्ट्रिकल सर्किट कॉम्पोनेंट अफ इलेक्टिकल सर्किट दोस्तों यह हमारा इलेक्ट्रिकल कोई सर्किट है तो सर्कीर में क्या चाहिए पहले शूर्स चाहिए उसके बार देखे वायर चाहिए और यह आपका लोड मत्स और श्याइए है या पर पूर हon दोयोता रेंगे और शूर्स तरह को थे हैं तो हम को पहला जोछीए सूर्स दूसरा चाहिए लोड और तीसरा ये कनेक्टिंग वायर जिसको हम लोग बढ़ेंगे पावर सिस्टम में और एक और चीछ चाहिए तो हमाद पहला चाहिए सोर्स दूसरा चाहिए लोड तीसरा चाहिए कनेक्टिंग वायर जिसे हम लोग बोल सकते केबल जिसे केबल भी बोल से जिसको अमनों डीटेल में पढ़ेंगे और चौथा चाहिए कंट्रोल यूनिट कंट्रोल यूनिट में आपको चाहिए कि स्विच गेर में पढ़ते हैं सर्किट बेगार हो गया रिले हो गया यह सब चीजा आगे तो लोग बारी बाई से अब इसका ध्यान करेंगे तो पहले पढ़ेंगे सोर्स उसके बाद लोड पढ़ेंगे उसके बाद यह सब जो भी आ सोर्स तो सोर्स में Congress में देखते हैं का आगे क्या तो आजके वीडियो में इतना ही तो मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए आप इसको पढ़ते रहे और पीक्छे अलग करते हैं तो आप लिक करते तो लंग बाद और आप आप लोग यूट्ण पर खोजते होंगे तो अच्छा आपको लोग का लाइक मिलेगा और कमेंट आप लोग करके बताएंगे और फिर से आपका बचार की चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे तो इसे आप लोग उमीद करते हैं अच्छे कंटेंट की तो हम लोग भी एक अच्छी करें और अपने दोस्तों को भी ज्यादा शेयर करें तो आप हमारा मनुवर बढ़ाई है हम आपका आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट देते रहेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए